नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका गौर्मेंट इपला चैनल में आगे बंडे से पहले आपसे गुजारिस है कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लालकर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा के फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिये और पास की बेल आइकन को भी क्लिक कर दिजिये क्योंकि मैं कर्मचारियों और पेंसनरों के काम की वीडियो इस चैनल पर देते रहता हूँ तो सब्सक्राइब चरूर कीजिये और इस वीडियो को एक लाइक चरूर कीजिये दोस्तो अक्टूबर महिने से पेंसन धारकों और फैमिली पेंसनरों को सात्वे वितन के हिसाब से पेंसन मिलने वाला है अभी तक पेंसन धारकों को छट्वे वितन के हिसाब से पेंसन मिल रहा था चट्वे वितन में DA 142 पर्षन था यानि 142 पर्षन के हिसाब से DA मिल रहा था पर October में सात्वा वितन लगने के कारण अब आगे से DA सात्वे वितन के हिसाब से calculate होगा सात्वे वितन में इस समयं DA 12% मिल रहा है तो सात्वे वितन में सुधारित basic pension का 12% DA मिलेगा, तो आपकी total pension कितनी होने वाली है, इसके उपर मैंने एक वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं उस वीडियो को, उस वीडियो की link इस वीडियो की description पेज में है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, दोस्तो, DA में इस सुधार January 2016 से किया गया है, यानि January 2016 से 7 वि ग्रेजुटी की रकम 10 लाग रुपे से बढ़ा कर 20 लाग रुपे कर दिया गया है, पर इसका लाप सभी को नहीं मिलने वाला है, इसका लाप 29 मार्च 2018 के बाद जो कर्मचारी रिटायर हुए है या होने वाले हैं, उनको ही इसका लाप दिया जाएगा, दोस्तो इसके साथ 29 मार्च 2018 के बाद जो पेंशन धारक रिटायर हुए हैं, उनको जनौरी 2016 से ग्रेजुटी का एरियर्स भी दिया जाएगा, तो आपकी ग्रेजुटी सात्वे रितन में कितनी होने वाली है, इसके उपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आप देख सकते उस वीडियो को, औ अनपा के सेकेंडरी स्कूल के सिचक और सिचेतर करमचारियों को इसका फायदा नहीं दिया रहेगा, क्योंकि उनको रासासन का नियम लागू है, रासासन में ग्रेजुटी की सीमा 14 लाक रुपे हैं, तो दोस्तों उमिद करता हूँ कि यह जनकारी आपके लिए उपयोगी होगी, अगर यह वीडियो आपके लिए हेलफुल है इस वीडियो को लाइक किजिए, चैनल को सब्स्राइब किजिए, ऐसी वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं को और नए वीडियो के साथ, तब तक लिए बाए, तैंक्यू